सब्सक्राइब कीजिए ब्रिश एस्पेशल को और दवाईए इस बेल आइकन को ताकि ऐसे ही ग्यान बर्धक बीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके ब्रिश भरासी वालों का आज का रासी फल यहने की 28 अप्रेल 2020 का रासी फल तो जैसे आराम दोस्तों आईए आज के बेडियो की सुरुआत करते हैं और जानते हैं कि आज का दिन आपके लिए कैसा भी इतने वाला है लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 29 अप्रेल 2020 के पंचांग के बड़े में आज तिथी है सस्थी नक्षत्र है पुनर वसू पक्ष है सुकल पक्ष और दिन है बुद्ध बार आज के दिन सुर्य उद्य हो रहा है पांच बज के एक तालीस मिनट में शुर्यास्त हो रहा है छे बज के पच्पन मिनट में और आज का दिन काल है तेरह घंटे तेरह मिनट चौबालिस सेकेंड का रितू है ग्रिस्म और महिना है वैसाख आज के दिन आपके लिए सुभ समय नहीं है असुभ समय सुरू होता है ग्यारह बज के बाबन मिनट से बारह बज के पैंटालीस मिनट तक और राहुकाल सुरू होता है बारह बज के अठारह मिनट से एक बज के संताबन मिनट तक दिसा सूल है उत्तर दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग अब बात करेंगे आपके आज के दिन के बाड़े में लेकिन उससे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर लें इसके बेल आइकन को आल पे आउन कर दें और इस वीडियो के नीचे ओम स्री गने शाय नमह आप कमेंट कर दें दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का भाग्यशाली रंग भाग्यशाली अंक और अनोखा तोटका है तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्रयास करें ताकि आपका समय बेहतर और सांधार हो सके दोस्तों सबसे पहला है आपका सुआस्ट सुआस्ट के लिहाद से आज का दिन आपके लिए सामाणने से काफी जियादा नीची रहने वाला है आज के दिन अपने घर पड़िवार में आपको गुसा काफी ज्यादा आने वाला है छोटी मोटी बात पे आप गुसा करेंगे और इस वजह से आपका स्वास्त खराब हो जाएगा लेकिन अगर अपने गुसे पे आप काबू कर लेते हैं अपने गुसे पे आप कंट्रोल कर तो आपका सुआस्त बेहतर हो जाएगा और कहीं कोई समस्या नहीं होगी। इसके बाद है आपका धन संपत्ति तो पैसों के लिहाद से आपका समय सामाणने से थोरा सब बेहतर रहेगा लेकिन बहुत जियादा बेहतर नहीं रहने वाला है। आज के दिन अपने खर्चे पे अपने पैसों के निवेस पे आप ध्यान दे जहां आविश्यक्ता हो आप पैसे खर्च वही करें जहां आविश्यक्ता नहीं हो वहां आप पैसे खर्च बिल्कुल भी न करें अने था आने वाले वक्त में आपको पैसों की समस्या हो जाएगी इसके बाद है आपका पाड़िवारिक जीबन दोस्तों आज के दिन अपने घर पड़िवार के माहौल को अपने घर के वाताबरन को आप अच्छा करने का प्रयास करें अगर आपके घर पड़िवार में कोई विक्ती परेशान है तो उस विक्ति की आप सहायता करें और पारिवारिक जीवन को बेहतर करने का प्रयास करें इसके बाद बात करते हैं आपके प्रेम शंबंध के बारे में तो प्रेम संबंध के लिहाज से आपका समय बहुत ज्यादा बेहतर और शांदार रहने वाला है आज के दिन आपके प्रेमी या आपके प्रेमिका से आपको प्यार काफी ज्यादा मिलेगा और इस वजह से आने वाले वक्त में आपका प्रेम शंबंध बहुत ज्यादा मजबूत हो जाएगा इसके बाद है आपका कामकाज तो कामकाज के लिहाज से आज का दिन आपके लिए सामानने रहेगा आज के दिन अगर अपने कामकाज में अपने काडे छेतर में आप कोई बदलाव करते हो तो बदलाव करते वक्त आप जल्दी बाजी बिल्कुल भी न करें दोस्तों आज आपके लिए उपाई क्या है कि आज के दिन आप तांबे का सिक्का या तांबे का टुकरा अपनी जेव में रखें इस उपाई को आज माने से आपका समय शांदार हो जाएगा आज आपके लिए भाग्यशाली रंग है काला और नीला आज के दिन आपके लिए भाग्यशाली अंक है आठ यानि की एट तो यही था आपके आज के दिन का रासी फल ले तो मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और पसंद भी आई होगी तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवाद जैसी आराम